हेलो दोस्तों, जैसा कि ठंड का मौसम है और ठंड में आलू से बनी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं, क्योंकि ठंड में जो आलू आते हैं उससे हम जो भी रेसिपी बनाते हैं बहुत ही टेस्टी बनती है। और ये देखिए, तो आज मैं आपके लिए आलू की बहुत ही चटपटी सी रेसिपी लेकर आई हूँ और जो कि बहुत ही झटपट बन जाती है। तो इसके लिए मैंने कुछ आलू ले लिए हैं और आलू को पहले हम अच्छे से वॉश कर लेंगे, फिर इसको हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। और इस तरीके से हम कट करने के बाद इसे कुकर में डाल देंगे और इससे क्या होगा कि ये रेसिपी हमारी बहुत ही जल्दी झटपट से बन जाएगी। तो ये देखिए, कुकर में मैंने सारे आलू को डाल दिया है। अब इसे हमें पकाने के लिए इसमें हम पानी भी डालेंगे। तो पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस जितना आलू है उतना ही पानी डालना है। हमें इसे एक सीटी लगने तक पकाना है, इसमें बहुत ज़्यादा सीटी नहीं लगानी है और एक सीटी फटाफट लग जाती है और ये रेसिपी फिर उसके बाद तो बहुत ही झटपट से बन जाती है। देखिए, पानी हमने डाल दिया है इसमें। अब इसका ढक्कन लगा देंगे और जैसे ही इसकी एक सीटी लग जाएगी गैस ऑन कर देते हैं। तो चलिए एक सीटी लगने देते हैं। तो ये देखिए, आलू हमारे बहुत ही अच्छे से पककर रेडी हो गए हैं। अब हम इसको एक छन्नी में निकाल कर रख देंगे और जिससे कि ना ये जो इसका पानी है वो अच्छे से निकल जाए। और ये देखिए, मैं प्रेस करके दिखा रही हूँ, अभी थोड़ी गर्म है और बहुत ही अच्छे से ये सॉफ्ट से पक चुके हैं हमारे आलू। तो चलिए, मेन काम तो हमारा हो चुका है। अब इसके बाद की रेसिपी तो हमारी बस दो मिनट की है, बहुत ही जल्दी बन जाएगी। तो जब तक इसका पानी निकल जाएगा तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे, जिससे कि हमें आलू बहुत ही चटपटे से बनाने हैं। तो चलिए, उसके लिए हम धनिए के पत्ते ले लेंगे। तो आप चाहो धनिए के पत्ते बहुत ज़्यादा ले सकते हो, जितना भी आपको डालना हो ले सकते हो। और मिर्ची ले लेंगे, जितना भी आप तीखा खाना पसंद करते हो। थोड़े से लहसुन, अगर आप बिल्कुल भी लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, उसके बिना भी ये रेसिपी बहुत टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए, इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डलती हैं, कुछ चीज़ों से ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो बस इस तरीके से हमने सारी चीज़ें ले ली हैं और इसको हम एक जार में डाल देंगे, ग्राइंडिंग जार में, और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर बस हमें इस तरीके से ग्राइंड कर लेना है। ये देखिए, अच्छा सा इसका पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे और इसमें हमें और कुछ बाकी नहीं डालना है। ये देखिए, अच्छे से हमारे ये पेस्ट बनकर रेडी हो गया है और पानी डाल के थोड़ा सा करोगे तो बहुत आसानी से ये हो जाएगा ग्राइंड। और इसी से हमारे जो आलू है बहुत ही चटपटे से बनकर रेडी होंगे। तो चलिए फिर हम आ, बना लेते हैं। तो ये देखिए, कढ़ाई ले ली है और गैस को ऑन कर दिया है हमने।
अब हम इसमें डालेंगे तेल। तो ये देखिए, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। ये देखिए, दो तीन चम्मच ही तेल डालूँगी मैं। और इस तरीके से जो हमने धनिया का पेस्ट बनाया था ना, बस उसको पकाने के लिए हमें तेल की ज़रूरत होती है। और उसके अलावा हमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना होता है। तो ये देखिए, मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हैं, आप वो डाल सकते हैं। तो हमारा तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे। ये देखिए, तेल हमारा गर्म हो गया, इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। तो मैंने एक चम्मच भर के इसमें जीरा डाल दिया है। और ये देखिए, मिर्ची तो हम पहले डाल चुके थे, पीस चुके हैं। तो यहाँ पर और कुछ डालने की ज़रूरत है प्याज, टमाटर कुछ भी नहीं डलता है। बहुत ही कम सामान में ये रेसिपी बनती है। तो जीरा जैसे ही हमारा पक जाएगा, उसके बाद इसमें जो हमने पेस्ट बनाया था धनिए का, वो हम इसमें डालेंगे। तो ये देखिए, हम सारा पेस्ट इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको हम मिक्स कर देंगे। बस थोड़ी देर इसको हम चलाते रहेंगे और ये देखिए, सारा पेस्ट डाल दिया हमने और धीरे धीरे करके इसको हम चलाते रहेंगे जब तक ये पक जाएगा। और इसको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दो तीन मिनट में ये पक जाता है क्योंकि इसमें हम कोई मसाले वगैरह नहीं ऐड करेंगे और इसीलिए इसको पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। अगर आपको मतलब मॉर्निंग में कुछ झटपट सा ब्रेकफास्ट बनाना हो और इवनिंग के लिए कुछ खाने के लिए बनाना हो तो आप इसे ट्राई ज़रूर कर सकते हैं और क्योंकि ये बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाता है और ये बच्चे और बड़े सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो ये देखिए इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है और इसने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया है और ये जो हमारी जो ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। बस इस तरीके से हम इसे चलाते हुए पका लेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए पक चुका है हमारा और इसमें हम अब ये देखिए इसमें हमें डालना है बस, इसमें हम नमक डालेंगे अभी और जो वाइट वाला नमक है वो यहीं पर हम डाल देंगे। जितना भी आपको मतलब खाना है उस हिसाब से, आलू के हिसाब से इसमें हम यहीं पर नमक डाल देंगे। तो ये देखिए अच्छे से चला दिया हमने, ऑलमोस्ट हमारा पक चुका है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो ये देखिए वाइट वाला नमक इसमें मैंने डाल दिया है। नमक डालने के बाद इसको हम बस थोड़ा सा चलाएँगे और बहुत ज़्यादा, क्योंकि पक चुका है अच्छे से अच्छे से ताकि ये मिक्स हो जाए सब में ग्रेवी में, बस उतना ही हमें चलाना है।
तो ये देखिए थोड़ा सा चलाने के बाद और फिर इसमें हमने जो आलू को बॉईल करा था कट करके और उसका पानी बहुत अच्छे से निकल गया था, फिर हम इसमें डालेंगे। तो ये देखिए खटास के लिए इसमें मैं थोड़ा सा अमचूर डाल रही हूँ। अगर आपके पास अमचूर नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हो, जो भी आपके पास दोनों में से अवेलेबल हो। थोड़ा सा खटास आती है ना तो बहुत ही अच्छे लगते हैं आलू खाने में। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जैसे अमचूर डालेंगे तो उसके बाद हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा सा मिलाना है, उसके बाद हम इसमें आलू डाल देने हैं, क्योंकि अमचूर को हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं थी और कोई मसाला नहीं कि उसको पकाना पड़ेगा। तो ये देखिए बस फ्लेवर के लिए डालते हैं, डाल के मिक्स करना है और ये जो आलू हमने बनाए हैं मिक्स बॉईल करे थे ना, इसमें हम मिक्स कर देंगे। तो बस हमारी जो रेसिपी है बनकर रेडी हो गई है और अच्छे से हम इसको बस मिक्स कर देंगे। इसके बाद हमें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एक दो मिनट के लिए बस इसका ढक्कन ढक के थोड़ा सा स्टीम लग जाए, बस उतना ही हम इसे पकाते हैं और फिर गैस को बंद कर देते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें हमारी ऑलमोस्ट सारी पक चुकी है, बस इसको हमें मिक्स करना है। तो ये देखिए हमारे हरे धनिए के चटपटे से आलू बनकर रेडी हो गए हैं। तो आपने देखा ना कितने कम मसाले में ये रेसिपी हमारी बन गई है और बहुत ही झटपट बन जाती है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करना, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि आप इसे अगर बच्चों को भी दोगे ना तो वो भी बड़े आराम से इसे खा लेंगे, बहुत ही टेस्टी लगते हैं चटपटे से आलू। तो ये देखिए हमारे आलू बनकर रेडी है। अब इसमें हम ऊपर थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। तो ये पूरी तरह ऑप्शनल है, थोड़ा बचा था तो मैंने इसलिए इसमें डाल दिया। तो ये देखिए इस तरीके से, तो आप भी ट्राई ज़रूर करना और कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।